नमस्कार दोस्तों, welcome to study news. आज हम लोग इस वीडियो में एक शानदार महल के बारे में जानेंगे जिसका नाम है मैसूर महाराजा पैलेस। इसे मैसूर पैलेस भी कहा जाता है। ये Karnataka में मैसूर शहर के केंद्र में स्थित है। क्या आप जानते हैं कि ये महल भारत में सबसे अधिक देखे जाने वाले महलों में से एक है? मैसूर महाराजा पैलेस ये भारत में सबसे बड़े महलों में से एक है। इसे अंबा विलास पैलेस के नाम से भी जाना जाता है, जो मैसूर राज्य के वोडेयार महाराजाओं का निवास स्थान था। स्थानीय रूप से कन्नड़ में इसे मैसूर armaney कहा जाता है। अब जानते हैं इसके कुछ रोचक तथ्यों के बारे में, मैसूर पैलेस के इतिहास के बारे में। आपको मैं बता दूं कि मैसूर पैलेस का अपना एक समृद्ध इतिहास है। इस पैलेस का निर्माण वोडेयार राजवंश ने 14वीं शताब्दी में किया था। जब इसे बनवाया गया था तो ये पूरी तरीके से चंदन की लकड़ी का बनाया गया था, लेकिन साल 1638 ईस्वी में महल के ऊपर आसमान से बिजली गिर गई, जिसके कारण इस महल का बहुत बड़ा नुकसान हुआ था। उस समय ये महल चंदन की लकड़ियों का बना था, जिसके कारण इसे बहुत बड़ा नुकसान हुआ और फिर वहाँ के शासकों ने इसे दोबारा मरम्मत करवाया। इसके बाद 1793 में हैदर अली के बेटे टीपू सुल्तान ने वोडेयार राजा को हटा के मैसूर की सत्ता संभाल ली थी। टीपू सुल्तान के शासन के दौरान महल को मुस्लिम वास्तुकला शैली में ढाल दिया गया था, लेकिन 1799 में जब टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी, तब वाडियार राजवंश के 5 वर्ष के राजकुमार Krishnaraja Wadiyar तृतीय को राज सिंहासन पर फिर से बैठा दिया गया और इस महल पे वोडियार शासन फिर से काबिज हो गया। और जब वोडियार शासन आया तो इस महल को दोबारा हिंदू वास्तुकला शैली में बनवाया, जो 1803 में पूरा कर लिया गया था। इसके बाद बात करते हैं 1897 की। 1897 में चामराजा वोडियार की सबसे बड़ी बेटी जय लक्ष्मानी की शादी के दौरान मूल महल यानी इसके मेन महल में आग लग गई थी, जिसके वजह से महल बर्बाद हो गया था। जिसके बाद रानी कैंपा नानजमानी देवी ने प्रसिद्ध ब्रिटिश वास्तुकार हेनरी इरविन को नियुक्त किया और हेनरी ने 1897 में महल बनाना शुरू किया था और लगभग 15 साल लिए थे। इसके बाद तो 15 साल के बाद 1912 में लगभग 42 लाख रुपए लागत लगी थी और फिर से महल को पूरा बनाया गया। अब आप समझ सकते हैं कि इस महल में हिंदू वास्तुकला, ब्रिटिश वास्तुकला और इस्लाम वास्तुकला तीनों के रूप मिलेंगे। तो महल को इंडो सरसैनिक शैली में बनाया गया था और जो महल जल गया था उसे फिर से बनाकर म्यूजियम बना दिया गया, जहां पर राजाओं के परिवार से जुड़े सामान और चित्र रखे हुए थे। अब बात करते हैं इस महल के वास्तुकला के बारे में। इस नए महल में 3 मंजिला पत्थर की संरचना है, जिसमें संगमरमर के गुंबद और 145 फीट की 5 मंजिला मीनार है।
और इस महल के बीचों बीच जो मेहराब है उसके ऊपर हाथी, हिंदू देवी देवताओं की बहुत ही सुंदर मूर्तियां बनी हुई हैं। ये सुंदर महल एक बहुत बड़े बगीचे से घिरा हुआ है। महल में आपको हिंदू, मुस्लिम, राजपूत और गोथिक शैलियों का एक मिश्रण एक साथ उपयोग देखने को मिलेगा। आपको महल में राजाओं का सिंहासन भी मिलेगा, स्मृति चिन्ह, सुंदर पेंटिंग, गहने, शाही पोशाक, शीशों से सुंदर सजावट, संगीत के सामान, ठोस चांदी के दरवाजे, बड़े बड़े दीवाने आम और दीवाने खास। महल में एक बड़ा दुर्ग है जहां आज भी तोपें रखी हुई हैं। महल में कई सारे शानदार स्तंभ भी हैं और महल में बहुत अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर सोने की सजावट की गई है। सोने धातु का बहुत ही कलात्मक उपयोग इस महल में आपको देखने को मिलेगा। इस महल में आपको ऐतिहासिक दृष्टि से काफ़ी इम्पोर्टेंट रॉयल पोर्ट्रेट गैलरी, जहां पे बहुत अच्छी पेंटिंग रखी हुई है, देखने को मिलेगी। इस पेंटिंग को प्रसिद्ध चित्रकार राजा रवि वर्मा ने बनाया है। चित्रों के नीचे उनका नाम भी लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। अब आप लोग राजा रवि वर्मा के बारे में तो जानते ही होंगे। ये भारत के विख्यात चित्रकार थे। इन्होंने भारतीय साहित्य और संस्कृति के पात्रों की पेंटिंग बनाई थी, जिसके लिए कई बार विवादों में भी रहे थे। इन्होंने ही भगवान के रूप में किसी स्त्री या नर को लेकर पेंटिंग बनाई थी। इस पर अभी हाल ही में एक फिल्म भी आई थी। इस महल में कई जगहों पर आपको छतों को सुंदर और रंगीन शीशे से सजाया हुआ मिलेगा। झूमर भी बहुत सुंदर हैं और बड़े बड़े लगाए गए हैं। इस महल में आपको सोमेश्वर, शिव, लक्ष्मी रमण और विष्णु भगवान के प्रसिद्ध मंदिर भी मिलेंगे। क्या आप जानते हैं कि इस महल में 98,260 बल्ब लगाए गए हैं और इन्हीं बल्बों से इसे उत्कृष्ट किया गया है। इस पैलेस में दशहरा महोत्सव बहुत ही उत्साह से मनाया जाता है। त्यौहार के दौरान महल में मैदान से हाथी और झांकियों के साथ एक परेड भी निकाली जाती है। यहाँ पर आपको सुबह का माहौल बहुत ही सुंदर और ये पैलेस देखने में बहुत ही शानदार दिखेगा, क्योंकि सुबह की रोशनी जब सोने से बने गुंबद पर पड़ती है तो रोशनी के चारों तरफ फैल जाती है और उस समय महल देखने में बहुत ही खूबसूरत और शानदार लगता है। मेरे ख्याल से आपको ये पैलेस एक बार ज़रूर देखना चाहिए। दिवाली का सीज़न भी आ रहा है तो आपको ये महल बहुत ही अच्छी सजावट से सजी हुई दिखेगी। तो ये थी वीडियो एक शानदार महल मैसूर पैलेस के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.